हाई ट्विल्टीज, वेलकम टू इजी वे कॉमर्स क्लासेज, मैं हो तबित और गाईज, आज की इस वीडियो में हम लोग अपना इंप्लॉइमेंट चेप्टर वन शॉट में कम्प्लीट करेंगे, यानिकी फुल चेप्टर एक वीडियो में सबसे बहले अगर आपने पूरे सालिस चेप्टर को नहीं पढ़ा तो डोंट वरी आप अप पढ़ सकते हो लेकिन आपको अपनी बुक ज़रूर हो एक पर ओपन करने ता कि आपको पता रहे आप कौन सा टॉपिक पढ़ रहे हो और इसे रिवाइक्स कर सको अब सरण करते हैं आपने ओपन मेंकर चेप्टर बहुत असान अरवानिन आपस ऐसे होती है उसको पहचानना जरूरी है तो सबसे पह्ले है अगर एक्टिविटी जिसके आप पैसा कमाते हो और पैसा क्माते हो जीवन को चलाना के लिए तो उसे एमप्लयमेंट क्या होता है क्या means of livelihood तो उसे हम employment कहते हैं तो यानि कि जो भी चीज हम पैसा कमाते हैं उसके लिए जो भी काम करते हैं उसको हम employment कहते हैं लेकिन of course वो काम legal होना चाहिए, illegal नहीं होना चाहिए otherwise वो employment नहीं कला जाएक और उसके लिए हमें सजा हो सकती है right? so employment क्या हुआ employment is an activity by which a person earns means of livelihood तो उसे हम employment कहते हैं right? तो जब भी हम लोग employed होते हैं हम लोग काम कर रहे होते हैं तो ज़रूरी नहीं कि हम किसी के अंडर काम करेंगे तो ही हम employed कहला जाएंगे अगर हम अपना business भी करते हैं तो भी हम employed कहला जाते हैं employment कहते हैं तो जब भी एक देश में एक person employed होता है या काम कर रहा होते हैं चाहे कुछ goods बनाने में हैं production में हैं या फिर services में हैं यानि कि वो employment का part है और वो हमारे देश की GDP में उसका योगदान है हमारे देश की national income में उसका योगदान है GDP का मतलब क्या होता है gross domestic product यानि कि हमारे देश में बनने वाले सारे goods and services की monetary value को GDP कहते हैं तो अगर आप कहीं पर भी कोई भी चीज़ का production करते हो it means आप देश की production में contribution करते हो वहाँ की national income में contribution करते हो so guys ये तो हुआ हमारे employment के बारे में कुछ खास बाते ही इसके बाद आता है guys worker यानि कि worker किसे कहा जाता है so guys बहुत simple सा है जो बन्दा जो person काम करता है उसको worker कहा जाता है so worker is an individual who is involved in some economic activity to earn a living जो भी बन्दा किसी economic activity में involved है जिससे वो पैसा कमा सकता है उसे worker कहते है so worker is an individual who is involved in some economic activity to earn a living is called worker तो चाहे मैं अपना काम करूँ self employed हूँ तो भी मैं worker हूँ चाहे मैं किसी के under wage employment में काम करूँ तो भी हम worker कहलाएंगे so जो भी person काम करता है वो worker होता है तो कोई अगर अपना काम खोल के कहता है भई हम तो यहाँ पे worker थोड़ी है लेकिन वो worker है क्योंकि वो जो भी काम कर रहा है पैसा कमाने के लिए कर रहा है so जो भी person काम करता है उसको worker कहा जाता है whether वो self employed हो या फिर wage employed right अब इसके बाद आता है guys कि हम लोग employment को multifaced कहते हैं इंडिया में ऐसा क्यों सबसे पहले इंडिया में multifaced इसलिए कहा जाते है guys क्योंकि यहाँ पर जो employment है वो कई बार ऐसी होती है कि whole year लोगों को काम मिलते है तो कई बार seasonal employment होती है right तो इस वज़े से यहाँ पर इसे multifaced कहा जाता है कईयों को full salary fair wages मिलती है तो कई बार unfair wages दी जाती है इसलिए उसके बहुत सारे रूप employment के ठीक है तो अब अगर main बात करें guys total worker 2011-12 के हिसाब से total worker 473 million थे और सबसे खाथ बात क्या है कि इसमें से 70% male थे और 30% female workers थी तो ये तो हमारे इंडिया में शुरू से रहा ही है कि आत्मी लोग जादा काम करते थे और ओर्टों को घर के कामों में रखा जाता था लेकिन अब ये बहुत हद तक change हो गया है लेकिन 2011-12 का data क्या कहता है कि 70% male थे और 30% female थी और इससे ज़्यादा खास बात क्या है कि ruler areas में ज़्यादा female काम करती है as comparative to urban areas यानि कि यहाँ पर one third female काम करती है तो यहाँ पर total workers का female का कितना योगदान है one fifth योगदान है तो यानि कि औरते इस गाउं में ज़्यादा काम करती है गाउं की तो guys उसके पीछे का reason है poverty गरीबी के कारण क्योंकि वहाँ पर गरीबी ज़्यादा होती है तो उनको कोई न कोई काम पकड़ना पड़ता है अपने घर की help के लिए ठीक है तो यह तो था female workers के बारे में और दूसरी चीज़ गाई female workers को कई बार worker treat ही नहीं किया जाता यानि कि उनको recognize नहीं किया जाता वो worker है यानि कि एक lady अपने husband के साथ खेतों में दिन रात काम करती है उसकी help करती है हम उसे ऐसा लेते help कर दिया but she is also employed in that particular activity वो भी तो काम ही कर रही है न वहापे तो उसे हम लेकिन worker treat ही नहीं करते है तो कई बार woman का percentage इसलिए भी कम आता है क्योंकि हम उन्हें treat ही नहीं करते कि वो भी worker है और वो भी उसमें उतना ही योगदान दे रही है जितना की घर के और members या उसका husband तो यह चीज़ है कि woman का percentage वो कम calculate होता है जबकि वो उतना ही योगदान देती है तो यह चीज़ होई guys worker के बारे में second जो word है guys that is labor force labor force किसे कहते है so guys जितने भी हमारे देश में लोग employed है plus unemployed है उन्हें मिलाकर हमारे देश की labor force बनती है यानि कि those people या those individuals who are employed who are working ठीक है and those who are not working but are able and willing to get a work ठीक है at the existing wage rate तो वो लोग unemployed होते है जो चाहते हैं काम मिल जाए पर मिलता नहीं that is the unemployed तो दोनों को मिलाकर हमारे देश की labor force पता चलती है ठीक है यह बात समझा है guys तो यानि कि labor force किसे कहते है labor force who are working all person who are working and who are not working are seeking and are available for work are deemed to be the labor force तो जो employed है प्लस unemployed है उनको हम labor force कहते है बट इसमें कौन लोग नहीं आते कई बार ये question आ जाते है कौन लोग है जो labor force का partner है तो guys minor को labor force नहीं माना जाता और इसके लावाद 60 साल से जो अबव लोग होते हैं उनको भी labor force में treat नहीं किया जाता इसके लावा जो unfit लोग हैं यानि कि physically handicapped हैं या वो काम नहीं कर सकते हैं तो उन्हें भी labor force में नहीं treat किया जाता इसके लावा जो लोग काम करना चाहते ही नहीं है उनको भी labor force नहीं माना जाता ठीक है इसके बाद आता है guys एक होता है workforce workforce किसे कहते हैं तो जो लोग employed होते हैं उनको workforce कहा जाता है यानि कि जो लोग employed हैं उन्हें workforce कहा जाता है तो हम यह कह सकते हैं कि labor force में workforce plus unemployed आते हैं तो अगर हमें unemployed निकालने हो तो अगर 200 लोग total labor force हैं और हमारे 180 employed हैं तो unemployed कितने हैं 20 तो employed लोगों को workforce कर जाते है the number of person who are actually employed at a particular time are known as workforce ठीक है तो इनका आपस में formula भी बन जाते है जहाँ पर labor force is equals to workforce plus unemployed यानि की जो लोग काम करते हैं plus जो लोग काम नहीं करते इसके लाबा guys एक हमारे पास formula बनता है हमारा labor force participation rate किसे कहते हैं तो जो भी labor force है divided by total population is called the labor force participation ratio ठीक है और यह multiply by 100 कर दोगे तो answer आपका percentage में आ जाता है इसी तरीके से worker population ratio किसे कहते हैं तो worker, total number of worker divided by total population into 100 is called the worker population ratio ठीक है तो worker का population में कितना योगदान है तो उसे कहते हैं आप जितना किसी देश का worker population जादा होगा it means वहाँ पर उतने लोग धादा employed है और जिसका कम होगा यानि कि कम लोग employed है क्योंकि worker कौन होता है जो लोग काम करते हैं उनको worker कहते हैं देखो इसके बाद यहाँ पर हमारा contribution दिखाया गया है आप लोगों की table है एक जिसमें मैं आपको बता देती हूँ कि क्या क्या चीज़े given है देखो रूलर एरिया और अर्वन एरिया के हिसाब से male और female कितने लोग worker है वो ratio बताया गया है तो men का 54.3 है male जो रूलर एरिया में काम करते हैं और 54.6 अर्वन एरिया में काम करते हैं जबकि woman 24.9 है जो आपके रूलर एरिया में काम करते हैं 24.8 है सौरी इसके अलावा 14.7 है अर्बन एरिया में तो अगर हम अर्बन एरिया की बात करें तो मेल 54 है जबकि फीमेल 14.7 है परसेंट है ठीक है यह परसेंट में है और मेल रूलर एरिया में ज़्यादा है और फीमेल कम है लेकिन अगर आप फीमेल का comparison करो तो of course रूलर एरिया में फीमेल ज्यादा काम करते जो कि मैं आपको बताई चुकियों जबकि मेल का almost same ही रेशो है ठीक है तो there are many reasons अब आप कहोगे कि और आदमी लोग ज्यादा काम क्यों करतें क्योंकि इसके पीछे जो बुक में reason दिया गया है guys वो यह है कि जो औरते हैं उनको underestimate किया जाता है क्योंकि जब आदमी लोग ज्यादा कमा के लाते हैं तो औरत को बोला जाता है कि आप घर समालो ठीक है इस वज़े से men are able to earn a high income and therefore family discourage female members to taking up the job तो इस वज़े से औरते को कम discourage किया जाते कि वो कम काम करती है तो higher proportion होता है male workers का और अगर हम देखे employment opportunity तो guys urban areas में जादा होती है as comparative to ruler areas ठीक है अब यह चीज़ आपको बता चली तो total जो है guys हम लोगों का इनका अगर आप total करोगे तो 100 लोगों में average 38.6 लोग है परसेंट लोग काम करते हैं बाकी लोग काम नहीं करते हैं यानि कि जो लोग worker है 100 लोगों में से 38 average है जो लोग worker पाए जाते हैं ठीक है तो guys यह था आपके कुछ topic अब हम आगे जब बढ़ रहे हैं तो इसमें अब हम बढ़ेंगे देखो दो type की employment होती है ठीक है एक होती है आपकी wage employment और दूसरी होती है आपकी self employment राइट wage employment यानि कि आप job करते हो self employment यानि कि आप अपना खुद का काम करते हो and self employment की definition क्या है an arrangement in which worker use his own resources to make a living is known as self employed जबकी wage employment क्या होता है guys an arrangement in which a worker sell his labor and earn a wage in return is known as wage employment हर बुक में अलग definition दी जाती है guys पर मतलब सबका same ही होता है आप जो wage है यानि कि self employment तो guys अपने आप में एक अखेली personality है लेकिन wage employment दो type की होती है एक होता है आपका salary wage employment ठीक है जिसे हम regular worker भी बोलते है या regular salary भी बोलते हैं और इसके अलावा एक होते है हमारे casual होता हम permanent basis पर नहीं होते हैं अगर हम काम पर नहीं जाएंगे तो हमें पैसा नहीं मिलेगा जैसे कि private job जबकि government job अगर आप देखोगे तो आपको वहां पर पैसा मिलता रहते हैं और बहुत सारे social security benefit भी मिलते हैं तो generally salary को government से relate किया जाता है और casual को private से सेल्फ बोले तो अपना काम अब हमारे देश में बड़ा चौकाने वाला जो डेटा है वो मैं आपको बताती हूं कि self-employed total 52% यानि कि जो total worker हैं उसमें से आदे से जादा लोग अपना काम करते हैं यानि कि 52% लोग गाई self-employed है जबकि salary सिर्फ 18% है और हमारे 30% casual worker है और आपको एक चीज जानके हिरानी होगी guys कि अब लोग regular salary और self-employed से casual की तरफ जादा बढ़ रहे हैं जिसे हम casualization of workforce कहते हैं क्या कहते हैं casualization of workforce जिसमें salaried and self-employed लोग move on होते हैं कहां पर casual workers की तरफ तो उसे हम casualization of workers कहते हैं तो यह है इसके अलावा guys एको बहुत सारा हमारे book में graph के थूर डेटा गिवन है जिसमें हमें बताया गया है कि हमारे primary sector, secondary sector और tertiary sector में कितने-कितने लोग employed हैं तो बुक में काफी सारा data given है जिस पर मैंने अलग से separate video भी बना रखी है तो आपको एक बाद डेटा जरूर देख सकते हो जिसमें मैं आपको एक short form में बता सकती हूं यहां पर कि जैसे कि primary sector है primary sector बोले तो agriculture agriculture में हमारी 48.9% population जुड़ी हुई है यानि कि आधी लगभग population हमारी agriculture sector में secondary sector में अगर हम बात करें guys तो हमारी 24.3% population है जबकि tertiary sector में 26.8% है तो tertiary बोले तो service sector तो यह अच्छी बात है कि हम manufacturing से service sector में move on हो रहे हैं यानि कि जादा लोग हैं बट अभी भी हमारे देश की काफी जादा अजन संख्या किस पे है primary sector पर है तो जितना जादा हम tertiary sector पर जाते हैं इत means हम development की तरफ उतना जाते हैं ठीक है तो यह data एक तो हमें given है दूसरा guys एक चीज यानि कि आप देखोगे गाउं में गाउं में कहां पर लोग जादा काम करते होंगे जब कि इसके ओपर data given है जो कि बहुत असान सा है इसके अलावा guys distribution of male and female का आपको different sector में कि कितनी ओरते primary sector में हैं कितने आदमी लोग primary sector में हो एक data given है तो वो बहुत असान सा है आप एक बार ज़रा सा read कर लोगे इस समझ आ जाएगा हाला कि आपको जो भी data given होगे उसके उपर आपको analyze करने के लिए ही आएगा अब एक most important term की तरफ जाती हूँ जिसको हम बोलते हैं jobless growth ये हमेशा से important रहा है पूछा जाता है jobless growth किसे कहते हैं guys जब एक economy में goods and services जादा produce हो रहे है production की मातरा जादा है but employment उसे साब से नहीं बढ़ रही यानि कि आपने machine लगा के जादा production कर लिया लेकिन लोगों को रोजगार नहीं मिला तो उसे jobless growth कहते हैं so jobless growth refers to a situation when the economy is able to produce more goods and services without a proportion increment in the employment opportunity यानि कि हमें employment मिल नहीं रही इसकी वज़े से guys अगर आप कभी इसका graph देखोगे तो वो किस तरीके से जाता है यानि कि हमारी जो GDP है वो कुछ इस तरीके से उपर जाती है जबकि employment का graph नीचे तो यह जो gap है that is called jobless growth यानि कि difference जो gap है वो जादा आ रहा है ठीक है इसके बाद guys देखो हमारे हाँ पर दो type के sector होते हैं जहाँ पर लोग काम करते हैं एक होते है formal sector और एक होते है informal sector इसे हम organized कहते हैं और उसे हम क्या बोलेंगे unorganized राइट formal sector उसे कहते हैं जहाँ पर 10 या 10 लोगों से जादा employ किये जाते हैं so all the public और private enterprises which employed 10 और more people ठीक है are known as the formal sector establishment और जो भी guys formal sector establishment होते हैं उसे सारे laws बगर एपली केबल होते हैं जबकि informal sector कौन सो होते है guys जो 10 या 10 से कम लोगों को employ करता है तो उसे हम informal sector कहते हैं या फिर unorganized sector कहते हैं इंडिया में 90% से जादा around 93% लोग informal sector में काम करते हैं और सिर्फ around 7% formal sector में काम करते हैं तो आप समझ सकते हो कि organized sector कितना ही कम है हमारे देश में कि सिर्फ वहाँ पस 7% workforce पाई जाती है या मिलती है ठीक है इसके लावा guys जो next topic है हमारे इस chapter में वो है unemployment किसे कहते हैं so unemployment तो आपको पता ही चल गया है guys unemployment कौन सी situation है unemployment refers to a situation जब एक बंदा काम करने के लायक है चाहता है पर उससे काम नहीं मिलता उससे unemployment कहते है so unemployment refers to a situation in which people are willing and able काम करना चाहता है ठीक है और able भी है लायक भी है at the existing wage rate जो इस समय पर उससे द्यारी मिले वो उस पर त्यार है काम करने को but but do not get work उससे काम नहीं मिल रहा तो उससे हम unemployment कहते हैं बहुत बहुत आयत से इस चीज़ को जाना जाता है कई पार अच्छे business अच्छे opportunities unemployment को कम कर देती है बढ़ हमारे देश में because of many things unemployment बहुत जादा है अब गाइस क्या है unemployment का data हमें कहां से मिल सकता है तो फर्स जो जगे होती है जहां से unemployment का data मिलता है first is the census, second is NSSO that is National Sample Survey Organization ठीक है census बोले तो जणगरना जब हर 10 साल में होती है तब हमें पता चलता है गाइस उसके बाद third है DGET बोले तो डारेक्टरे जनरल education डारेक्टरे जनरल of employment and training ठीक है तो यहां से भी जो employment exchange पर data जाता है वो उससे हमें पता चल जाता है कि कितने लोग unemployed है तो तीन जगे से हमें data मिलता है census से National Sample Survey Organization डारेक्टरे जनरल of employment and training ठीक है इसके बाद guys unemployment कितनी टाइप की होती है तो there are three types of unemployment first is disguised unemployment क्या बोलते हैं इसको disguised T-I-S-G-U-I-S-E-D disguised unemployment यानि कि वो unemployment दिखती नहीं है एक खेट पर चार लोगों की need है और चार लोग काम कर सकते हैं और पूरा production हो सकता है यानि कि जब कि तो जो extra लोग काम कर रहे हैं that is called disguised unemployment तो हमें लगेगा कि वो लोग काम कर रहे हैं बट वो actually में production में कोई भी increment नहीं कर रहे हैं so disguised unemployment refers to a state in which more people are engaged in work than are actually needed यानि कि जितने लोगों की हमें जरूरत है उससे जादा engaged है तो उसे disguised unemployment कहते हैं कि क्सेएं कई से कहते हैं आपको पता ही होगा कि की सम्ताइंस कुछ टाइम तक वो emploiड रहते हैं और कुछ टाइम तक unemployed रहते तो उसे seasonal unemployment कहते हैं जैसे अंब्रेला वाले जैसे कि जब बालिशी होती है तो उनको काम मिल जाते है रोजगार मिल जाते लेकिन कुछ समय फिर बिरोजगार रहते है So unemployment that occur at certain season of the year is known as seasonal unemployment So seasonal यानि कि जब उनका season होते है उनके पास काम होता है जब उनका season नहीं होता उनके पास काम नहीं होता That is called seasonal unemployment और एक होती है open unemployment जो unemployment होती है उसी को open unemployment कहा जाता है यानि कि जो लोग काम करना चाहते हैं और उनके काम नहीं मिलता उसी को unemployment कहते हैं और उसी को ही open unemployment कहा जाता है तो open बोले तो normal unemployment को ही open बोला जाता है अब इसके बाद guys क्या reason है हमारे हाँ पर unemployment के तो बहुत ही असान से reason है सबसे बहला reason guys क्या है कुछ नहीं समझाता population explosion यानि कि हमारे देश के इतिनी जनसंख्या है न कि unemployment को खतम करना मुंकिन ही नहीं ना मुंकिन हो चुका है सबसे बहला population explosion क्योंकि population बहुत तेज कती से आगे बढ़ रही है second guys हमारा जो education system है वो थोड़ा सा गड़ बढ़ा रखा है तो उसके लिए इन बुक में language भी उस करी गई है defective education system तो वो भी एक reason है guys कि education system इतना अच्छा नहीं है कि वो बारमी पास करने के बाद demand करता है कि आप कुछ further study करोगे तभी आपको नौकरी मिलेगी तो इस वज़े से भी unemployment जादा फैलती है second guys जो हमारा slow rate of economic growth है यानि कि economy की जो growth होनी चाहिए आगे बढ़ने की वो उतनी तेज नहीं है employment प्रोवाइड करने की वो उतनी नहीं है जिस वज़े से लोग unemployed रह जाते क्योंकि population तो अपनी तेज गती से आगे बढ़ रही है बट economy में production उतनी तेजी से नहीं बढ़ रहा है economy में industries उतनी तेजी से नहीं बढ़ रही जिसकी वज़े से गाउं में unemployment जादा मिलती है इसके बाद guys defective education system बता दिया slow growth of industry यानि की industry की जो growth है वो बड़ी slow है जैसा की मैंने आपको बोला की industry बनी नहीं रही है नई industries नहीं आ रही की जो employment opportunity प्रोवाइड करे इसके बाद decline of cottage and small scale industry यानि की जो हमारे समय के साथ guys small scale industry decline हुई है तो जो लोग पहले छोटे-छोटे काम घरों में कर लिया करते थे employed रहते थे अब वो लोग बेरोज़कार हो गई है next है guys faulty planning यानि की देश में जो planning करी जा रही है employment को लेकर ruler population के employment को लेकर urban population के employment को लेकर या ruler से जो urban लोग migrate होते है सारी planning जो है वो fail नजर आती है वो पूरी तरीके से success नहीं हो पाती जिसकी वज़े से unemployment बढ़ती है inadequate employment planning faulty planning और inadequate employment planning यानि की हम सोचते की एक लाख लोगों को रोज़गार मिलेगा लेकिन मिलता सिर्फ 10,000-5,000 लोगों को है इसके बात है low capital formation जो देश में capital formation है वो कम है अगर machine बनेगी ही नहीं capital formation क्यों होते है जैसे machine वगरा बनाना अगर machine बने तो machine आगे लगेंगी और लोगों को रोज़गार मिलेगा लेकिन अगर हमारे देश में manufacturing नहीं है machine नहीं है बनती ही नहीं है तो हमें हर एक चीज़ बाहर से import करनी पड़ती है और वो import कम amount में होता है लेकिन अगर आप सोचो हमारे देश के अंदर machine बनने लग जाए तो उतनी जादा employment opportunity बनाने वालों को भी मिलेगी और वो जहां लगेंगी manufacturing में उधर भी मिलेगी तो low capital formation है हमारे देश में जिसकी वज़े से यहां पर unemployment है अब इसे दूर कैसे कर सकते हैं तो guys जो आपने कमियां पड़ी ना जैसे कि पहली कमी थी slow rate of economic growth तो वो कहते हैं इसे बढ़ा दो accelerating growth rate of GDP तो दूर हो जाएगा यानि कि हमें अपनी growth rate को बढ़ा देना है दूसरा हमने पड़ा population बहुत जाद है तो वो कहते है population को कम कर दो तो आप अपने देश में unemployment कम कर सकते हो थर्ड हमने पड़ा underdeveloped agriculture तो वो कहते है अपने agriculture sector को develop कर दो यानि कि development of agriculture sector जिसकी वज़े से unemployment कम हो जाएगी defective education system तो वो कहते है education system को हमें सही करना है जिसकी वज़े से नौकरी लोगों को मिलने लग जाए slow growth of industry तो वो कहते है growth industry की बढ़ा दो तो यानि कि जो जो अपने कमिया बड़ी है अगर अब वो आपको याद है तो उनको सही कर दोगे education system को planning को तो सारी हमारी employment की unemployment की दिक्कत दूर हो जाएगी तो इस तरीके से guys unemployment को दूर किया जा सकता है तो ये था हमारा employment chapter I hope तो आप लोगों को समझाया होगा अगर फिर भी कोई query है तो आप Instagram पर ID है तब ता मैसी पूछ सकते हो Thank you